सोलन में करोना संगर्मन के मामले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं जिसमें अब एक के बाद एक कई बेंकों के शाखाओं के करमचारी करोना पोस्टिप निकल चुके हैं जिसके चलते 15 दिनों के बीतर करीबन 5 शाखाओं को एतियातन रूप से बंद किया जा चुका है आज भी राजकर रोड पर स्थित, SBI और बगाड बेंक की शाखा बंद बड़ी है जिसके चलते लोगों के जरूरी कारे प्रभावित हुए हैं बेंकों में जरूरी कारे करवाने जब लोग दूर दूर से पहुंचे तो बेंक बंद होने से बहत परिशान और चिंतित नजर आए आपको बता दें कि सोलन में सबसे ज़्यादा भीड भी इसी बेंकों में होती है लेकिन बेंक करोना संकरमन के चलते अचानक बंद कर दे गए हैं जिसकी बज़र से बेंक आने बाले लोगों को काफी दिकत परिशानियों का सामना करना पड़ा है बेंक में जरूरी कार से सिर्मोट जिला से आए महिला ने बतायी कि बे करोना संकरमन के कारण स्कूलों में हुई चुटियों के चलते अपने गाउन चली गई थी लेकिन बच्चों के स्कूल की फीज जमा करवाने बे बिशेश भ्रूप से स्तोलन आयी थी लेकिन बैंक को बंद पाकर बेह बहत उन्होंने कहा कि बेंक बंद पड़ा है और बेंक के बाहर कोई नोटिस भी बेंक द्वारा नहीं लगाया गया है कि आखिर बेंक क्यों बंद है और ये बेंक कब खुलेगा जिसके चलते उन्हें बेहत परिशानी हो रही है उन्होंने बेंक प्रशासन से आगरे किया है कि बे कोई नोटिस लगा हुआ ना कोई पता हमारे कोई बैंक बंद है क्या है कोई पता नहीं है अंदूर द्रास से आके दर प्रेशान हो रहे कि इसके बारे में क्या किया जाए नोटिस लगना चाहिए यहाँ पर कोई पता होना चाहिए किसी कभी बगाट बैक बंद है कुछ इसकी बैसी भी ओनी चाहिए जो फुले जल्दी से जल्दी इसे तो घर हमारे इधर भी है पर आज कल गाउं में चले गए वे ना डिस्टिक सिर मोर में घर इधर दोरी कवाल भ इसलिए कोई स्विदा नहीं है बैक बंद है इधर आके प्रेशान हो जा रहे इसलिए शिर मोर से ही यहां रहते नहीं घर तो है इधर भी जब तब रहते है जब बच्चे स्कूल जाते ऐसे तो घर में रहते शिर मोर में स्कूल है नहीं स्कूल बंद है इसलिए शहर में ब